Hi everyone, welcome back to another video. दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं INSPIRE Scholarship के बारे में। इससे पहले भी मैंने कुछ वीडियोस बना रखे हैं scholarships के लिए, क्लास ट्वेल्थ, क्लास टेंथ, साथ में ही जो अंडर ग्रेजुएट प्रोग्राम्स होते हैं या फिर मास्टर्स प्रोग्राम होते हैं, इनके लिए मैंने बहुत सारे scholarship प्रोग्राम्स के बारे में आप लोग को बता रखा है। आज की इस वीडियो में आप लोग को मैं बताने जा रहा हूं जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ पास कर लिए हैं और अंडर ग्रेजुएट डिग्री के लिए जा रहे हैं, या वो बीएससी के लिए जा रहे हैं या फिर मास्टर्स के लिए जा रहे हैं, जो इंटीग्रेटेड प्रोग्राम होते हैं। जैसे कि आपने सुना होगा कई बच्चे क्लास ट्वेल्थ के बाद इंटीग्रेटेड प्रोग्राम में जाते हैं, जैसे बीटेक में होता है, बीटेक प्लस एमटेक पाँच साल का प्रोग्राम होता है। ऐसे प्रोग्राम में अगर वो एडमिशन लेते हैं तो इस scholarship के लिए एलिजिबल हैं। साथ में ही इस scholarship में आपको मिलेगा अस्सी हज़ार रुपये पर एनम, वो जितने साल का आपका प्रोग्राम होगा उतने साल तक मिलेगा। और एक मेजर प्लस पॉइंट ये है कि इस scholarship में दस हज़ार स्टूडेंट्स को scholarship दी जाएगी, मतलब दस हज़ार स्टूडेंट्स को इस scholarship में सेलेक्ट किया जाएगा। और एक और एलिजिबिलिटी, जो मेन एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है इस scholarship की, 2020 में जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ पास किए हैं वही इस scholarship में अप्लाई कर सकते हैं। अगर आपने 2019 या उससे पहले आपने पास किया है क्लास ट्वेल्थ तो इसमें आप अप्लाई नहीं कर सकते हो। और जो बच्चे क्लास ट्वेल्थ 2020 में पास कर लिए हैं और उन्होंने ग्रेजुएशन के लिए आप कोई कोर्स कर रहे हो, किसी कॉलेज में एडमिशन ले लिए हो, तो ही इस scholarship में आप अप्लाई कर सकते हो। और भी बहुत सारे डिटेल्स इस scholarship के बारे में हम जानेंगे। चलते हैं अब हमारे लैपटॉप स्क्रीन पे, वहाँ पे मैं जो भी एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और भी जो इम्पोर्टेंट डिटेल्स हैं वो सारी चीज़ें मैं आपको बताने वाला हूँ।
This video is sponsored by Unacademy. Unacademy presents Test Your Basics, where you can evaluate your basic concepts and boost your GATE and ESE preparation. Enroll now for the Test Your Basics. Take the live test for free and evaluate the level of knowledge toward each topic. The question set will have 40 questions covering the basics of topics and total time duration of 100 minutes. Hurry up, enroll now. Links are given in the description. Go check it out.
तो दोस्तों, इस वीडियो में जिस scholarship की हम बात कर रहे हैं वो मिलता है department of science and technology की तरफ से। आप यहाँ पे देख सकते हो अनाउंसमेंट में INSPIRE Scholarship 2020 call for application under INSPIRE Scholarship for HIGHER EDUCATION। आप यहाँ से देख सकते हो मैंने जो एडवर्टाइजमेंट है यहाँ पे ओपन किया हुआ है। यहाँ से आप जितनी भी important notification, features, eligibility criteria है वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो। इस scholarship का पोर्टल फर्स्ट ऑफ नवंबर 2020 से लेकर थर्टी फर्स्ट ऑफ दिसंबर 2020 तक ओपन रहने वाला है। इसका मतलब ये हुआ कि इसी बीच आपको अप्लाई कर देना है। यहाँ पे लिंक्स यहाँ पे दी हुई हैं, साथ में ही मैंने डिस्क्रिप्शन में भी लिंक दिया हुआ है, वहाँ से भी आप चेक कर सकते हो। और अगर हम बात करें एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की, तो मैंने पहले ही आपको बता दिया क्लास ट्वेल्थ जिन बच्चों ने पास किया है 2020 में और वो कोई रेगुलर कोर्स कर रहे हैं, BSc, BSc honours, BS, MSc, MS वगैरह, एमएससी, एमएस इंटीग्रेटेड प्रोग्राम्स, वो इस scholarship के लिए अप्लाई कर सकते हैं।
अगर हम बात करें कितना फाइनेंशियल सपोर्ट मिलने वाला है तो उनको अस्सी हज़ार रुपये एनुअली मिलने वाला है पाँच साल तक, या फिर जितने साल का उनका प्रोग्राम है उतने साल तक उनको SCHOLARSHIP मिलने वाला है। ये सारी चीज़ें आप इन डिटेल पढ़ सकते हो। अगर मैं आपको पूरा चीज़ बताने लगूंगा तो वीडियो काफ़ी लंबी हो जाएगी, तो आप मैंने लिंक दिया हुआ है इसका वेबसाइट का, वहाँ से जाके आप सारी चीज़ें चेक कर सकते हो। Extra eligibility criteria and selection criteria यहाँ पे दिया हुआ है, आप इसे भी पढ़ लेना। मतलब मेरे कहने का मतलब ये है कि यहाँ पे सारी इन्फॉर्मेशन दी हुई है, कैसे एप्लीकेशन आपको करना है, कौन-कौन से डॉक्यूमेंट्स रिक्वायर्ड हैं, like passport size photograph, community certificate, eligibility note, advisory note, ये सारी चीज़ें यहाँ पे हैं। तो आप चेक कर लेना आप एलिजिबल हो या नहीं है। जैसे कि स्टेट वाइज एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है परसेंटेज के हिसाब से भी, तो आप देख सकते हो हिमाचल प्रदेश का जो कट ऑफ है वो है 90.40, तो ये भी आप देख लेना। मतलब ये प्रीवियस ईयर का है, इस साल का कट ऑफ जैसे ही फाइनलाइज होगा SCHOLARSHIP उसके बेसिस पे आएगा, तो आप एक बेसिक सा आइडिया लगा सकते हो आपके यहाँ कट ऑफ कितना होने वाला है।
तो गाइज I hope आपको ये वीडियो समझ में आ गया हो कैसे अप्लाई करना है, कहाँ पे अप्लाई करना है। लिंक्स वगैरह मैंने डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहाँ से जाकर आप चेक कर सकते हो। साथ में आप एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और जो डेट है कब से कब तक आपको अप्लाई करना है वो ज़रूर से ध्यान में रखना, और अपनी एलिजिबिलिटी आप कंप्लीट एलिजिबिलिटी चेक कर लेना। I hope आपको सारा चीज़ समझ में आ गया हो कैसे अप्लाई करना है, कब अप्लाई करना है। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो अपने दोस्तों के साथ भी शेयर कर दो। चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि मैं स्टूडेंट्स के लिए अच्छी वीडियोस बनाता रहता हूँ। तो गाइस अब मिलेंगे नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए bye bye, have a good day, stay home, stay safe and keep learning.